इश्वर की नजर में समाथ सेवी से बरकर दूसरा कोई पुर्णे कर्म नहीं है और इसी बात का साक्षात प्रमाण है MP के बैतून की समाथ सेवी संस्था टीम संस्था पिछले दो वर्ष से लावारे सेवं बेवर्स लोगों की मदद कर रही है संस्था ने अब तक कई लावारे सेवं विक्षिप्ट लोगों की सुध लेकर उनका जीवन समारा है इसी तरह संस्था के पदादेकारियों ने गुरुवार को भी सूचना मिलने पर एक बुजर्ग महिला की दश्या सुधार की बताया जा रहा है कि बुजर्ग महिला हमलापूर हनुमान मंदर के पास दो महीने से रह रही थी मंदर के आसपास रहने वाले लोगों ने हेल्प कियर टीम को बताया कि दो महीने से देख रही बुजर्ग दिन पर रोती रहती है बात नहीं करती टीम संचालक मुसकान सुनी ने बुजर्ग अमा से बात करने का प्रयास किया बात करने पर बुजर्ग अपना नाम और घर का पता नहीं बता पाई इसके बाद हेल्प टीम ने बुजर्ग को वहां से सुलब शौचाले लेकर नहलाया नए कपड़े चपल पहना कर उन्हें उर्दन के पास मातोशरी आश्रम पहुँचाया मुसकान सोनी ने अपील की है कि ऐसे लोग जहां भी दिखें हेल्प केर टीम को 7869737134 इस नमबर पर सूच ना दे आपके एक फोन से किसी की जिन्दगी बदलने में मदद मिल सकती है हम हैं हेल्प केर यूद किलब से जो कि एक सामाजिक संस्ता है जो ऐसे ही आसाहे लोगों के लिए काम करती है